Hello everyone, welcome back to the Pharmacy India Live. तो अगर आप D Pharma 1st year में हैं और किसी भी यूनिवर्सिटी या फिर बोर्ड से D Pharma परस्यू कर रहे हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट 10 क्वेश्चंस बताऊंगी जो कि हर एक यूनिवर्सिटी में प्रीवियस ईयर में कॉमनली पूछे गए हैं और अ, अ, जो आपका आने वाला एग्जाम है उसके लिए अगर आपने इन पर्टिकुलर क्वेश्चंस को या फिर टॉपिक्स को पढ़ लिया तो आपके एग्जाम में 80 टू 90% मार्क्स आने ही आने हैं। आगे चलते हैं, शुरुआत करते हैं। और आगे चलने से पहले अगर आप लोग अभी तक Pharmacy India Live के दूसरे प्लेटफॉर्म्स के साथ नहीं जुड़े हैं, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। साथ ही साथ अगर आप PDF फॉर्म में नोट्स चाह रहे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई जो टेलीग्राम लिंक है वो जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको ये PDF मिल जाए। शुरुआत करते हैं और आगे चलते हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ। पहला सवाल है, describe various phases of the menstrual cycle. This is one of the most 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 important topic जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं हर एक यूनिवर्सिटी एग्जाम में। मेंस्ट्रुअल साइकिल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और पूरा डिटेल में आपसे पूछा गया है तो उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर करना है। अच्छा, अब आंसर लिखना कैसे है, तो पहली चीज कि आप पॉइंट्स में लिखना प्रेफर करें, जो लंबे लंबे पैराग्राफ होते हैं उसमें ना लिखें, क्योंकि भाई पढ़ने में भी आसानी होती है और चेकिंग करने में भी आसानी हो जाती है। शुरुआत करते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल को आप किस तरीके से लिख सकते हैं। तो पहली चीज आप इस तरीके से बॉक्सेस में भी लिख सकते हैं या फिर आप अपने अकॉर्डिंगली पॉइंट्स में लिख सकते हैं। इसके चार फेजेस होते हैं। पहला है मेंस्ट्रुअल फेज, डेजेस आपको पता होना चाहिए 3 टू 5 डेज, एंड then इसके अंदर इवेंट्स क्या-क्या होते हैं, यानी क्या-क्या पर्टिकुलर चेंजेस एक विमेन की बॉडी के अंदर चलती है। एंडोमेट्रियम ब्रेकडाउन होगी, इसके बाद कौन-कौन से आपके जो हार्मोन्स होते हैं, कौन पीक पर होगा, कौन कम से कम होगा, वो चीज आपको पता होनी चाहिए। दूसरा फेज होता है इसके अंदर मेंस्ट्रुअल फेज के बाद फॉलिकुलर फेज, जिसका एक और नाम है प्रोलिफरेटिव फेज। इसका डेज होगा three to, uh, six to thirteen days. इसके अंदर क्या होगा, प्रोलिफरेशन का मतलब होता है चीजों का बनना, फॉर्म होना, है ना। एक बार मेंस्ट्रुअल साइकिल हो गया, उसके बाद दोबारा से नई साइकिल की शुरुआत करने के लिए ये चीज प्रोलिफरेट होती है, बनती है, इसके अंदर ये होता है। थर्ड फेज हमारा आ जाता है ओव्यूलेटरी फेज, जो कि exactly fourteenth day of the menstrual cycle होता है। अगर ये 28 डेज की साइकिल है उसके अंदर इसमें सिक्रीशन ऑफ ओवम होगा from the ovary, this is called ovulation. And last phase जो हमारे पास आता है वो है ल्यूटियल फेज। ल्यूटियल फेज को सिक्रेटरी फेज भी बोलते हैं, क्योंकि यहां से कॉर्पस ल्यूटियम का फॉर्मेशन होगा और कुछ हार्मोन्स का सिक्रीशन भी होता है, फॉर एग्जाम्पल प्रोजेस्टेरोन।
ये तो हो गई बात डिटेल में। अब मैं आपको एक डायग्राम दिखाती हूँ जहां से आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा, और अगर ये डायग्राम आप बनाकर आ गए तो आपके पूरे मार्क्स देने से कोई नहीं रोक सकता है। देखिए इस तरीके से आपको चार फेजेस दिखाई दे रहे हैं। पहला है क्या आपके यूट्रस के अंदर चल रहा होगा, यानी uterine events, then ovarian hormones, ovarian hormones के लेवल क्या होगा, देन उसके बाद ओवेरियन इवेंट्स यानी ओवरी के अंदर क्या क्या चीजें चल रही होंगी, एंड लास्ट होता है पिट्यूटरी हार्मोन्स यानी पिट्यूटरी ग्लैंड के हार्मोन्स क्या होंगे, कब ये सर्ज पर है, कब ये नीचे है, और साथ ही साथ ओवरीज के अंदर क्या क्या, अ, मतलब चेंजेस हो रहे हैं, इन चीजों का ध्यान आपको रखना है ताकि आप किसी भी प्रॉब्लम से बच सके। आगे चलते हैं, अगला सवाल हमारे पास आता है, write a short note on blood components with respective function. Again a very important topic कि आपके ब्लड के कंपोनेंट्स आपको बताने हैं और उनके रिस्पेक्टिव क्या क्या उनके फंक्शंस होते हैं, वो सारी चीज आपको बताना है। फिर से मैं बोल दूं, आप पैराग्राफ छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, क्योंकि जितना ज्यादा पॉइंट में आप लिखोगे उतना ज्यादा क्लियरली आपको नंबर भी मिलते हैं। शुरुआत करते हैं। देखिए आपका जो, अ, नॉर्मली जो ब्लड होता है वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, प्लाज्मा एंड देन आपके फॉर्म्ड एलिमेंट्स। फॉर्म्ड एलिमेंट्स की हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि प्लाज्मा आप सभी लोग जानते हैं क्या होता है। रेड ब्लड सेल काम क्या होगा, कहाँ पर वो बनेगा एंड उसके अंदर न्यूक्लियस होगा कि नहीं होगा और उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। स्ट्रक्चर बना कर आएंगे ठीक है, नहीं बना कर आएंगे तो भी ठीक है। क्लियर। आरबीसी ओरिजिन क्या है इसका, बोन मैरो, देन इसका फंक्शन क्या है, ये आपकी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन, हार्मोन्स, न्यूट्रिएंट एक्सेट्रा इन सबको कैरी करने का काम करता है। क्या इसके अंदर न्यूक्लियस होगा? नहीं, ए न्यूक्लिएटेड होता है पूरी तरीके से, कोई न्यूक्लियस प्रेजेंट यहां पर नहीं होगा। दूसरी चीज जो डब्ल्यूबीसी होता है उसको आप दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। कौन कौन से दो पार्ट में? ग्रैन्युलोसाइट, ए ग्रैन्युलोसाइट, ये आप सभी लोग जानते हैं, जिसमें से जो मेजर है दैट इज ग्रैन्युलोसाइट, तीन पार्ट में डिवाइडेड है, न्यूट्रोफिल, बेसोफिल और इओसिनोफिल। देख लेते क्या क्या होगा। न्यूट्रोफिल की बात करें तो अराउंड 70% प्रेजेंट होता है, मतलब कि पूरे डब्ल्यूबीसी के अंदर सबसे ज्यादा अमाउंट में जो प्रेजेंट होगा दैट इज योर न्यूट्रोफिल। काम क्या होता है? काम एक ही है, बैक्टीरिया को एनगल्फ करने का, यानी फेगोसाइटोसिस शो करेगा, ठीक है, इट शोज फेगोसाइटोसिस। भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट है फेगोसाइटोसिस, ये आपको पता होना चाहिए कि फेगोसाइटोसिस कहाँ होता है, कैसे होता है और कब होता है। बैक्टीरिया को पकड़कर खा जाना, दिस इज कॉल्ड फेगोसाइटोसिस, ये काम होता है न्यूट्रोफिल का। एक और भाई है इसका, आगे मैं बताऊंगी। सेकेंड है न्यूट्रोफिल, छोटा सा पर, ब-, इसका जो पार्ट है वो प्रेजेंट होगा अराउंड 1.5%, ओरिजिन वही है, सेम है, सारी चीजें वहीं बनती है भाई बोन मैरो में। और इसका क्या काम है, ये जो आपके एलर्जिक रिस्पॉन्सेज होते हैं, है ना, एलर्जिक रिस्पॉन्सेज वो शो करता है, एंटी हिस्टामाइन प्रॉपर्टीज शो करता है, ठीक है। और क्या इसके अंदर न्यूक्लियस होगा? बिल्कुल न्यूक्लियस भी होता है, सारी चीजें होती है। क्लियर। चलो इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है बेसोफिल, जो कि और भी कम ज्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होगा, 0.5%।
ओरिजिन वही है बोन मैरो, बनेगा कहाँ? बोन मैरो। काम क्या होगा? काम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसे सवाल आ सकते हैं या फिर किसी एक पर्टिकुलर रीजन से आपसे सवाल पूछा जा सकता है, तो वो आपको पता होना चाहिए कि इनका, अ, रिस्पेक्टिव फंक्शन क्या होता है हर एक कंपोनेंट का। अगर मैं बेसोफिल की बात करूं तो बेसोफिल का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है और वो है हिस्टामाइन और हिपैरिन को सिक्रेट करना। इसी का एक और भाई है सेरोटोनिन, सेरोटोनिन वो भी सिक्रेट होता है। तो ये तीनों चीजें सिक्रेट करता है आपका बेसोफिल्स, ठीक है। 0.5% होगा। देखो तुम्हें जब एलर्जी होती है किसी भी चीज से तो तुम्हारी बॉडी जो है ना वो रिएक्शंस देना शुरू कर देती है। फॉर एग्जांपल खुजली होना शुरू हो जाएगी, ईचिंग मतलब समझ रहे हो, उसके बाद रैशेज हो जाएंगे, छींकें आने लगेगी, खांसी हो जाएगी, यही होता है। ये सारी चीजें जो होंगी ना ये इसी की वजह से होती है। तो आप लिख सकते हो यहाँ पे एलर्जिक, एलर्जिक कंडीशंस जनरेट होंगी, कंडीशंस जनरेशन, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है मोनोसाइट। यहां से शुरुआत होते हैं ए ग्रैनुलोसाइट की। ये दोनों के दोनों ए ग्रैनुलोसाइट होंगे, ए ग्रैनुलोसाइट यानी जिसके अंदर ग्रैन्यूल्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। अच्छा, ग्रैन्यूल्स और nucleus both are very different, ठीक है, दोनों चीजें बहुत अलग होती है तो पता होना चाहिए। मोनोसाइट 28% ये है आपके न्यूट्रोफिल का भाई, ये भी वही करता है बैक्टीरिया को अनगल्फ करना, यानी कि ये भी फेगोसाइटोसिस शो करेगा, फेगोसाइटोसिस शो करता है। क्लियर? चलिए लिम्फोसाइट। अच्छा, इसके बारे में एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज वो ये है कि इसका जो न्यूक्लियस होता है वो बीन शेप्ड होगा, यानी आपके राजमे की तरह होता है। राजमा सभी ने देखा होगा, वैसा होता है किडनी की तरह। लिम्फोसाइट 24% दो तरीके का होता है, बी एंड टी, कोई जरूरत नहीं है यहाँ पढ़ने की, लिम्फेटिक सिस्टम के अंदर इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ नहीं है। क्लियर? इसका क्या काम होता है? ये एंटीबॉडीज बनाता है। देखो बी एंड टी का काम आप सभी लोग जानते हैं, बेसिकली आपकी बॉडी के अंदर जो इम्यूनिटी जनरेशन का, जनरेशन का काम होता है ना, वो होगा लिम्फोसाइट का, ठीक है। एंड लास्ट हमारे पास आता है प्लेटलेट। प्लेटलेट ब्लड कोगुलेशन में हेल्प करेगा, कोई न्यूक्लियस नहीं होता है, काफी ज्यादा अमाउंट में ये चाहिए होता है। ये है पूरे के पूरे ब्लड कंपोनेंट, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला सवाल, who discovered blood group and list different types of blood group. अब आपको ये बताना है कि, अ, ब्लड ग्रुप्स को किसने डिस्कवर किया था एंड उनके अलग-अलग टाइप्स आपको बताने कितने होते हैं। चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहली चीज यहाँ पर नहीं लिखा हो लेकिन लिख लीजिए, कार्ल लैंडस्टीनर। कार्ल लैंडस्टीनर ये थे जिन्होंने आपको discovery of blood group, discovery of BG, ठीक है, ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी कार्ल लैंडस्टीनर के थ्रू की गई थी। हमारे पास बेसिकली चार ही तरीके के ब्लड ग्रुप होते हैं, हजारों करोड़ों इंसान हैं दुनिया में, लेकिन सबके पास इन चारों के अलावा और कोई ब्लड ग्रुप नहीं होता है। Blood group A, B, A B and O.
डिफ्रेंसिएशन ये है कि जो आपका एंटीजन होता है, एंटीजन के बेसिस पर, है ना, एंटीजन जो प्रेजेंट होते हैं हमारे आरबीसी के ऊपर, उन्हीं के बेसिस पर इन्होंने कार्ल लैंडस्टीनर भैया ने ये क्लासिफिकेशन दिया था, ठीक है। जैसे अगर मैं बात करूँ, अगर मेरा ब्लड ग्रुप ए है मान लीजिए, तो मेरे ब्लड ग्रुप में, अ, जो आरबीसी है उसके ऊपर जो एंटीजन बैठा हुआ होगा वो भी ए ही होगा। और अगर मैं एंटीबॉडी की बात करूँ, बिल्कुल ऑपोजिट हो जाता है, यानी कि अगर मैं एंटीबॉडी देखूँ तो मेरा ब्लड ग्रुप ए है, मेरे अंदर बी एंटीबॉडी पाई जाएगी। किसी का ब्लड ग्रुप बी है, एंटीजन सेम होगा लेकिन एंटीबॉडी डिफरेंट होगी। अलग क्या है? अलग ये है जो ए बी ब्लड ग्रुप होता है, एंटीजन तो इसके अंदर होगा लेकिन कोई एंटीबॉडी नहीं होती है, ठीक है। और जो ओ ब्लड ग्रुप होता है उसके अंदर कोई एंटीजन प्रेजेंट नहीं होता, एंटीजन, ठीक है, एंटीजन प्रेजेंट नहीं होता है, एंटीबॉडी होती है। इसीलिए ओ ब्लड ग्रुप वाले को हम यूनिवर्सल डोनर बोलते हैं और ए बी ब्लड ग्रुप वाले को हम यूनिवर्सल रेसिपिएंट बोलते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रख लीजिएगा। ओ इज यूनिवर्सल डोनर, यानी ये किसी को भी ब्लड डोनेट कर सकता है, और जो ए बी ब्लड ग्रुप वाला है वो किसी से भी ब्लड ले सकता है, यूनिवर्सल एक्सेप्टर। रीजन मैंने आपको बता दिया है, एक के अंदर कोई भी एंटीबॉडी प्रेजेंट नहीं होती है और इसके अंदर कोई एंटीजन प्रेजेंट नहीं होता है। ये चीज आपको पता है कि हमने कैसे क्लासिफिकेशन किया on the basis of antigen on the RBC. RBC के ऊपर कौन सा एंटीजन, एक और है इंपॉर्टेंट चीज कि एंटीजन कहाँ प्रेजेंट होते हैं, एंटीबॉडी कहाँ होती है। देखो एंटीजन प्रेजेंट होते हैं on the surface of RBC, RBC के ऊपर चिपके हुए होते हैं, और एंटीबॉडी प्लाज्मा में होती है, ठीक है, एंटीबॉडी प्लाज्मा के अंदर होती है। चलिए ये हो गया, अगले सवाल पर चलते हैं। Describe the process of blood coagulation, name the factors which affect blood clotting cascade. अब सवाल ये है, पहली चीज कि आपको ब्लड क्लोट का पूरा प्रोसेस बताना है, यहीं पर मैं बता देती हूँ। देन उसके बाद आपको ब्लड क्लोट के जो फैक्टर्स अफेक्टिंग होते हैं वो चीज डिस्कस करनी है। शुरुआत करते हैं इसके मैकेनिज्म से। तो बेसिकली आपकी बॉडी के अंदर ही पहले से ही चीजें प्रेजेंट होती है, बस उनको एक्टिवेट करना होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल सबसे पहली चीज जिसको एक्टिवेट करना है दैट इज प्रोथ्रोम्बिन। प्रोथ्रोम्बिन को जब आप कन्वर्ट करते हो वो कन्वर्ट होता है थ्रोम्बिन में, लेकिन एक्टिवेट, अ, करने के लिए भी तो कोई चाहिए। तो यहाँ पर जो चीज की जरूरत होती है वो है एक एंजाइम जिसका नाम है थ्रोम्बोकाइनेज। थ्रोम्बोकाइनेज जब ये एक्टिवेट हो जाता है पूरी तरीके से तो थ्रोम्बिन फाइनली कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, किसके अंदर ये कन्वर्ट करता है बेसिकली किसको, जो आपका फाइब्रिनोजेन होता है। व्हाट इज फाइब्रिनोजेन? प्लाज्मा के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोटीन पाया जाता है जिसका नाम है, उसको मैं अलग से लिखती हूँ, ठीक है, उसको हम अलग से ही लिखते हैं। अ, प्लाज्मा के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोटीन पाया जाता है जिसका नाम है फाइब्रिनोजेन। फाइब्रिनोजेन ये लिवर के थ्रू बनाया जाता है, ठीक है। तो फाइब्रिनोजेन को कन्वर्ट करना है फाइब्रिन में, ये काम जो करेगा वो करता है थ्रोम्बिन, इसीलिए हमने पहले थ्रोम्बिन बनाया, देन उसके बाद फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में कन्वर्ट किया। एंड देन फाइनली ये जो फाइब्रिन है ये ब्लड क्लोट के बहुत ही बहुत ही पतले पतले, बहुत ही माइक्रोस्कोपिक वेब लाइक स्ट्रक्चर बनाता है। ठीक है, चलो ब्लड क्लोट बना लिया इसने। अब सवाल ये है, ये जो पूरा कैस्केड मैकेनिज्म मैंने आपको बताया है, ये हुआ कैसे, चला कैसे, क्यों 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 कन्वर्ट हुआ प्रोथ्रोम्बिन थ्रोम्बिन में, ये थ्रोम्बोकाइनेज कहाँ से आया, कहाँ से ये सारी चीजें हुई कहाँ? तो इसी को अफेक्ट करने के लिए आपके पास कुछ ब्लड क्लोट फैक्टर्स होते हैं जिनके बारे में अब हम लोग डिस्कस करेंगे। Total number of blood clotting factors जो होते हैं वो है थर्टीन, लेकिन याद रखिएगा कि फाइव के बाद आप डायरेक्टली सेवन पर जंप करेंगे, सिक्स नहीं होता है, एब्सेंट होता है, है ना, यही मार खा जाओगे। चलो शुरुआत करते हैं फैक्टर से। टोटल मैंने आपको बता दिया है, टोटल थर्टीन। मैं एक ट्रिक बताऊंगी जिसकी हेल्प से आप सारे के सारे फैक्टर्स याद कर पाएंगे, तो, अ, यहीं पर मैं लिखते हुए चलूंगी ताकि आपको इजीली पढ़ने में भी आसानी हो जाए। ठीक है, रेड से लिख दें। चलो शुरुआत करते हैं, पहले मैं बोल देती हूँ, देन उसके बाद हम लोग आगे चलेंगे। Freshers party tonight, come let's sing and call seniors, please have fun. ठीक है, ये है आपकी एक ट्रिक। क्या है? Freshers party tonight, come let's sing and call seniors, please have fun. हो गए थर्टीन। अब कैसे हम इसको क्या कर सकते हैं, क्या ये होते हैं, कैसे ये काम करेंगे, उसको एक बार फटाफट से देख लेते हैं। देखो फैक्टर नंबर वन है फाइब्रिनोजन। अ, जो जितने भी मैंने आपको अभी अभी ट्रिक बताई है उसके पहले अल्फाबेट से हर एक ब्लड क्लोट फैक्टर बनता है। जैसे फ्रेशर्स का जो एफ है उससे बनेगा फाइब्रिनोजन, पार्टी का जो पी है उससे बनेगा प्रोथ्रोम्बिन। ठीक है, अब समझ आ रहा है कि ये सारी चीजें कहाँ से आई है, ये सब कुछ यही होता है। काम क्या होगा, देखो इसका काम तो आपको पता है कि ये फाइब्रिन में कन्वर्ट होता है और ये थ्रोम्बिन में कन्वर्ट होगा। टिश्यू थ्रोम्बोप्लास्टिन जो कि आपका third blood clotting number factor है, ये क्या होगा, ये आपका इन वीवो कोगुलेशन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। What is this in vivo coagulation? देखो आपकी बॉडी के अंदर जो चीजें चलती है ना वो इन वीवो होती है, बॉडी के बाहर जो चीजें चलती है वो इन विट्रो होती है। ठीक है, याद कैसे करना है, विट्रो, टी आ रहा है, आउटसाइड में टी आ रहा है, तो ऐसे आप याद कर सकते हो, ये अलग की बात है। चलो फैक्टर नंबर फोर है कैल्शियम आयंस, यानी कि कम, कम का जो सी है दैट इज कैल्शियम आयन। क्या, क्यों ये इंपॉर्टेंट है? अगर आपकी बॉडी में कैल्शियम नहीं है कोगुलेशन नहीं होगा, याद रखेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप सारी चीजें याद कर सकते हो। अब देखो फैक्टर नंबर फाइव है, फैक्टर नंबर सेवन है, सिक्स नहीं है। कोई मेरे से सवाल नहीं करेगा कि सिक्स नंबर क्यों नहीं लिखा, क्योंकि नहीं होता है, ठीक है, अपनी मर्जी से नहीं लिखा है, होता ही नहीं है। चलो ये है सारे के सारे ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स जो आपको पता होनी चाहिए। ट्रिक मैंने आपको बता दी है, इसके, अ, हेल्प से आप बड़े आराम से सारे के सारे ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स याद कर लोगे। हम लोग चलते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the different types of pulmonary volumes and capacities with their normal ranges. अब आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो है पल्मोनरी कैपेसिटीज एंड वॉल्यूम्स, है ना, वहीं से सवाल आया है और ये क्वेश्चन बहुत जरूरी है याद रखना। क्लियर? इसकी रेंज से सवाल पूछा जा सकता है, इसके फॉर्मूला से जो मैं अभी आपको बताऊँगी, कैपेसिटीज में फॉर्मूलाज होते हैं, वहाँ से सवाल पूछा जा सकता है। शुरुआत करते हैं, पहले हम लोग वॉल्यूम्स करेंगे क्योंकि वॉल्यूम्स से ही कैपेसिटी बनती है, ठीक है। पल्मोनरी वॉल्यूम्स भी चार होती हैं, कैपेसिटीज भी चार होती हैं। कौन कौन सी, ऐसे ही मैं बता देती हूँ। पहला है टाइडल वॉल्यूम, दूसरा है इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, तीसरा है expiratory reserve volume and fourth है आपका रेजिडुअल वॉल्यूम, जिसका एक और नाम है जो कि काम करनी है। लेकिन पहली चीज कि आप पल्मोनरी वॉल्यूम्स को कैसे मेजर करते हो, स्पाइरोमीटर से, ठीक है। अगर ये सवाल में आए कि कौन सी एक लंग वॉल्यूम ऐसी होती है जिसको आप स्पाइरोमीटर से मेजर नहीं कर सकते हैं, अलग है सवाल, लेकिन सुन लो कि जो नहीं मेजर नहीं हो सकती है that is your residual volume. बाकी आप इन सभी को कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं with spirometer, but residual volume can not be measured through spirometer, ठीक है। स्पायरोमीटर आप देखना, गूगल कर लेना भाई, वहाँ आपको दिख जाएगा कैसा होता है, सांस नापने की मशीन होती है बस। टाइडल वॉल्यूम, टाइडल वॉल्यूम का ये मतलब है कि जो भी आप, जो भी आप, आप बिना एफर्ट लगाए आराम से चिल मोड पर जब आप जितना भी अमाउंट इंस्पायर करते हो या फिर जितना भी अमाउंट एक्सपायर करते हो वो टाइडल वॉल्यूम होता है, ठीक है। इसकी नॉर्मल रेंज इंपॉर्टेंट है भाई, 500 एम एल। अब ये भी जरूरी है कि आपको यूनिट का भी ध्यान रखना है कि किस यूनिट में सवाल आ रहा है। अगर मिलीलीटर में पूछा है 500 और अगर लीटर्स में पूछा है तो यही चीज आप आता है भैया आपको कैसे करना होता है, 0.5 लीटर हो जाएगा, ठीक है। तो यूनिट भी ध्यान रखिएगा। दूसरा है इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। अब मैंने एक बार सांस ले ली आराम से, लेकिन मेरा मन नहीं भरा, मैंने एक बार और जोर लगा के सांस लिया, that is your inspiratory reserve volume, ठीक है। चलो एडिशनल अमाउंट ऑफ एयर जो कि आप इनहेल करते हो विद द, विद एफर्ट्स, ठीक है, that is inspiratory reserve volume. Amount कितना होता है, अराउंड 20 500 टू 300 मिलीलीटर, ठीक है। अगेन यूनिट का ध्यान रखिएगा प्लीज। थर्ड हमारे पास एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, उल्टा कर दो, तुमने एक्सपायर किया, सांस बाहर निकाली, लेकिन तुम्हारा मन नहीं भरा, तुमको चाहिए कि और जो मेरे अंदर हवा है वो बाहर निकल जाए, तो तुमने जोर लगा के जो भी अमाउंट ऑफ एयर एक्सपायर किया है यानी बाहर निकाला है CO2, वो क्या होता है? एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। कितना अमाउंट होगा? अराउंड, ये देखो कम होता है, यानी कि कुछ तो बचा। अब देखो क्या बचेगा, 1000 से लेकर 1100, तुमने सांस लिया इतना, बाहर निकाला इतना, तो बाकी का कहाँ गया? बाकी का गया रेजिडुअल वॉल्यूम में, ठीक है। इसको भी लिख लीजिए, can not, can not be measured by spirometer, spirometer. और स्पायरोमीटर समझ ही गए होंगे क्या होता है, सांस नापने की मशीन। रेजिडुअल वॉल्यूम में यानी that amount of air that remains in your lungs after a normal expiration, उसको क्या बोला जाता है? Residual volume. क्लियर, आसान है इसका। आप देखो इसके और इसके बीच में कहीं ना कहीं ये लाई करेगा 1100 1200, यानी 1100 से लेकर 1200, क्योंकि इतना ही तो बचा, देखो ना, ठीक है, क्लियर, मिलीलीटर में है, याद रखना। ये सारी रेजिडुअल, uh, लंग वॉल्यूम्स बेसिकली। अब हम लोग आगे चलते हैं लंग कैपेसिटीज के ऊपर। लंग कैपेसिटीज आप इसी की मदद से निकालते हैं, याद रखिएगा, लंग वॉल्यूम्स की हेल्प से कैलकुलेट की जाती है। ये भी चार ही होती है। पहली इंस्पिरेटरी कैपेसिटी, क्या होती है इंस्पिरेटरी कैपेसिटी? अब ध्यान से सुनना, वो तो इजी था, आराम से आपने पढ़ लिया, लेकिन इंस्पिरेटरी कैपेसिटी क्या होगा? वो वॉल्यूम ऑफ एयर जो कि एक इंसान कैसे करेगा, जब आप नॉर्मल एक्सपिरेशन कर देते हैं, यानी जब आपने नॉर्मली एक्सपायर कर दिया, सारी CO2 बाहर निकाल दी, उसके बाद जितना अमाउंट आप इंस्पायर कर सकते हैं वो होती है इंस्पिरेटरी कैपेसिटी, है ना। नाम से ही आप लोग जाने, इंस्पिरेटरी यानी कि सांस लेने की क्षमता। क्लियर। अब <clears throat> कैसे कैलकुलेट करना है? Tidal volume plus inspiratory reserve volume, इनको अगर आप ऐड करेंगे आपके पास इंस्पिरेटरी कैपेसिटी आ जाएगा, जिसका नॉर्मल रेंज जो होता है वो अराउंड थ्री, अ, 3800 मिलीलीटर होता है, ठीक है, 3800 मिलीलीटर होता है। उसके बाद फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम, अब जो अमाउंट ऑफ एयर आपके अंदर बच गया है और जो फंक्शन कर सकता है यानी आपके काम की चीज है, वो होता है फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम। नाम में सारी चीजें छुपी हुई है, कैलकुलेट कैसे करना है ये इंपॉर्टेंट है। कैलकुलेट, अ, इससे फॉर्मूला से डायरेक्ट सवाल पूछा जा सकता है, वन वर्ड में आ जाए, ट्रू फॉल्स में आ जाए या फिर एमसीक्यूज में आ जाए, कैसे भी आ सकता है। तो ये याद रखिएगा, अगर आप एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम और रेजिडुअल वॉल्यूम को ऐड कर देते हैं, आपके पास ईआरवी प्लस आरवी से जो भी चीज आएगी that is functional residual capacity. Clear. अब इसका अमाउंट 2000 मिलीलीटर होता है।
ठीक है, चलो वाइटल कैपेसिटी। अब देखो वाइटल है भैया, वाइटल का क्या मतलब होता है? वो अमाउंट ऑफ एयर जो कि एक इनहेलेशन और एक्सहेलेशन जब आप मैक्सिमम एफर्ट के साथ करते हैं, that is called vital capacity. मेरे अंदर जितनी भी, जितनी भी मेरी कैपेसिटी होती है, मैं अपना दम लगा दूं, पूरी जान लगा दूं, उसके बाद जितना भी अमाउंट ऑफ एयर मैंने इंस्पायर किया या फिर एक्सपायर किया, that is called vital capacity, है ना। अब देखो इसके अंदर क्या आप ऐड करोगे, सोचने वाली बात है भैया, क्या ऐड करोगे? ERV expiratory reserve volume, TV यानी टाइडल वॉल्यूम और इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, क्योंकि यहाँ सिर्फ बात एक्सपिरेशन और इंस्पिरेशन की हो रही है। एंड फोर्थ हमारे पास होता है total lung capacity, that is TLC। और इसके अंदर आप सब कुछ ऐड कर दो, आप टाइडल वॉल्यूम ऐड कर दीजिए, आप ईआरवी ऐड कर दीजिए, आईआरवी ऐड कर दीजिए और रेजिडुअल वॉल्यूम भी ऐड कर दीजिए, सब कुछ ऐड कर दोगे तो वो आ जाता है टोटल लंग कैपेसिटी। इसका अमाउंट जो होता है that is सबसे ज्यादा सिक्स थाउजेंड मिलीलीटर, ठीक है, यानी जितनी भी आपके अंदर जान है सब कुछ लगा दो, वो होता है total lung capacity six thousand millilitre. Clear. अब सवाल ये भी आ सकता है कि कौन सी कैपेसिटी ऐसी है जो कि मेजर, मेजरेबल नहीं है, तो कौन सी होगी, कौन सी होगी? सोचने वाली बात है भैया। रेजिडुअल वॉल्यूम को आप नहीं नाप पा रहे थे तो यहाँ भी तो फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी को नहीं नाप पाओगे, है ना, तो ये भी मेजरेबल नहीं होती है, मेजरेबल नहीं है भैया, ठीक है। बाकी तीनों को आप मेजर कर सकते हैं with the help of spirometer. चलो अगले सवाल पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, discuss in detail about axial and appendicular system and classify different types of joint present in human body. देखो इसका सबसे बेहतर, सबसे अच्छा जो आ, मतलब समझ रहे हो कि सबसे अच्छा तरीका जो है लिखने का वो है पूरी तरीके से टेबुलर फॉर्म में। आप पहले एक्सियल का एक टेबल बनाओ, अपेंडिकुलर का टेबल बनाओ, जॉइंट्स का टेबल बनाओ, हो गया, ठीक है। चलो शुरुआत करते पहले हम लोग एक्सियल के बारे में पूछा है तो एक्सियल बताते हैं, फिर अपेंडिकुलर बताते हैं, एंड then जॉइंट्स पर चलते हैं, ठीक है। चलिए तो एक्सियल स्केलेटल सिस्टम क्या होता है, कितनी बोन्स आती है? आपका स्केलेटल सिस्टम दो पार्ट में डिवाइडेड है, अस्सी, एक सौ छब्बीस, अस्सी होता है एक्सियल, वन ट्वेंटी सिक्स होता है अपेंडिकुलर। एक्सियल स्केलेटल सिस्टम के अंदर आपका मेन एक्सिस आता है, जैसे कि ये पूरा हिस्सा, ये जो पूरा का पूरा खोपड़ी है आपका, ऊपर का क्रेनियम, नीचे का फेशियल, ठीक है, ये एक्सिस बनाता है। इसके बाद यहाँ आओगे, यहाँ हायोइड बोन होती है, हायोइड बोन के पीछे इधर वाली तरफ होता है आपका वर्टिब्रल कॉलम, जहां पर स्पाइनल कॉर्ड एम्बेडेड होगा, और सामने वाली तरफ रिब केज होता है, है ना, रिब केज जहां रिब्स और स्टर्नम होती है। ये चार चीजें हैं जो आपस में मिलती हैं, एक्सियल स्केलेटल सिस्टम बनाती हैं। शुरुआत करते हैं एक एक करके। देखो बोन्स तो तुम्हें याद करनी पड़ेगी, लेकिन मैं ऐसे ऐसे आपको याद करवा देती हूँ। शुरुआत करते हैं यहाँ से, ये वाला पूरा स्कल है, है ना, क्रेनियम प्लस कौन कौन सा, फेशियल। क्रेनियम बोन्स की अगर हम बात करें, लिखा भी, भी आ, हुआ है, है ना, चलो मैं ऐसे याद करवा देती हूँ। सामने वाली फ्रंटल, फ्रंट वाली फ्रंटल, रूफ वाली पेराइटल, पेराइटल के एकदम नीचे टेम्पोरल, टेम्पोरल से इधर वाली तरफ चलोगे पीछे, यहाँ पर होती है ऑक्सीपिटल, ऑक्सीपिटल से इधर आओगे यहाँ पर होती है स्फिनॉइड, काट के मैं नहीं दिखा सकती हूँ ना अभी, समझ जाओ। यहाँ होती है, अ, स्फिनॉइड, स्फिनॉइड के आगे वाली तरफ जहाँ पर ये आई सॉकेट है, ये होती है एथमॉइड, ठीक है। एथमॉइड के बाद एक और चीज है कोंडाइल, ये कोंडाइल कहाँ होते हैं, ये होते हैं यहाँ पर, यहाँ पर <clears throat> occipital के नीचे, जहाँ से आपकी स्पाइनल कॉर्ड निकलती है, सॉरी वर्टिब्रल कॉलम निकलती है, ठीक है, ये हो। नेक्स्ट हमारे पास है फेशियल बोन। फेशियल में मैक्सिला, मैंडिबल। मैंडिबल से सवाल पूछा गया है कि एक ऐसी इकलौती बोन जो कि एक्सियल स्केलेटल सिस्टम में मूवेबल होती है, है ना, यानी जो आपका पूरा फेस है, पूरा फेस या फिर पूरा स्कल बोल लो, क्रेनियम, फेशियल सबको जोड़ के एक बोन, एक इकलौती बोन जो कि मूवेबल है, मूव कर सकती है, वो होती है मैंडिबल। लोअर जो में प्रेजेंट होगी, लिख लीजिए only movable bone, movable bone in, uh, skull लिख लीजिए, स्कल, ठीक है, स्कल के अंदर इकलौती मूवेबल बोन होती है। उसके बाद zygomatic, palatine, nasal, lacrimal, inferior nasal conchae, ये भूल जाते हैं, नेजल कॉन्के मतलब पीछे वाला एरिया जो होता है, एंड वोमर इकलौती होती है, बाकी सब दो दो होंगी, ठीक है। Next bone of neck, hyoid bone मैंने आपको बता दिया है, और याद रखना कि ये इंडिपेंडेंट बोन है, this is independent bone, independent bone, अपना खर्चा खुद ही उठाएगी, यानी किसी से लेती वेती नहीं है ये, किसी पर डिपेंडेंट नहीं है, ठीक है, अकेली है, किसी बोन से जुड़ी नहीं है, सब रिश्ते नाते तोड़कर बैठी हुई है। हायोइड बोन अकेली है, यू शेप बोन होती है, इसको भी लिख लो, यू शेप्ड, ठीक है जी। चलो इसके बाद कान की बात करें, कान के अंदर भी बोन होती है, सेंस ऑर्गन में आप लोग पढ़ते हैं, मेलियस, इनकस एंड स्टेप्स। स्टेपिस सबसे शॉर्टेस्ट बोन है, शॉर्टेस्ट बोन, सबसे छोटी बोन पूरी बॉडी के अंदर, ठीक है। एंड then last हमारे पास आता है पूरा रिब केज, है ना, वर्टिब्रल कॉलम। वर्टिब्रल कॉलम में पाँच पार्ट है, cervical, thoracic, lumbar, sacral and आपका कोकिगियल, ठीक है। तो सर्वाइकल के अंदर कितनी होती है, सेवन, थोरेसिक के अंदर ट्वेल्व, लुम्बार में फाइव, इसके अंदर भी फाइव, लेकिन फ्यूज्ड, इसके अंदर एक, वो भी फ्यूज्ड, ठीक है। कोकिक्स आपका टेल बोन बनाती है, tail bone, clear. And then thorax की जो बोन्स होती हैं वो है स्टर्नम, इकलौती होगी, सिंगल होती है, लेकिन बहुत काम की है, जिसको चेस्ट बोन के नाम से भी जानते हैं आप लोग, चेस्ट बोन, ठीक है। एंड then ribs के अंदर, है ना, डिटेल में सारी चीजें नहीं कराऊँगी मैं आपको, सिर्फ एक आइडिया दे रही हूँ कि इस तरीके से आप डिटेल में सब कुछ लिख सकते हैं वहाँ पे, ताकि आप पूरे नंबर लेकर आओ, है ना। चलो रिब्स आपके तीन पार्ट में डिवाइडेड हैं, शुरू वाले ट्रू रिब्स होते हैं, उसके बाद फॉल्स रिब्स, एंड then होते हैं फ्लोटिंग रिब्स। फ्लोटिंग रिब्स आपसे सवाल में आएगा कि ट्रू रिब्स कितने पेयर्स होंगे, तो याद रखना ये होते हैं सेवन पेयर्स।
ये होते हैं थ्री पेयर्स और ये होते हैं टू पेयर्स, यानी टोटल कितने पेयर होंगे? बारह। ठीक है, टोटल नंबर ऑफ रिब्स जो होता है वो है ट्वेल्व पेयर्स, यानी टोटल ट्वेंटी फोर रिब्स। क्लियर? ये एक्सियल है। अपेंडिकुलर में अब देखो नाम ही है अपेंडिकुलर, यानी अपेंडेजेस बना रहा होगा, हाथ पैर ये सारी चीजें, चार चीजें इसके अंदर आती है, हाथ पैर, pelvic girdle and pectoral girdle, ये चार चीजें बनाती है अपेंडिकुलर। कितनी टोटल बोन है? एक सौ छब्बीस है। शुरुआत करते हैं पेक्टोरल गर्डल से। पेक्टोरल गर्डल आपका ये पूरा रीजन, ठीक है, ये पीछे वाला और बस यही होता है, दो ही चीजें होती है इसके अंदर। स्कैपुला जो कि शोल्डर ब्लेड है, ट्रायंगुलर बोन होती है ये, ट्रायंगुलर बोन। इसके बाद दूसरा कॉलर बोन, आपकी सुंदरता दिखाने वाली बोन यानी ब्यूटी बोन जिनको बोला जाता है, कॉलर बोन, ये वाली दो होती है again. Bones of upper limb, हाथ की, अब देखो यहाँ से शुरुआत होती है ह्यूमरस, नीचे वाली तरफ आएँगे ये सामने वाली रेडियस, पीछे वाली अल्ना, देन इसके बाद ये वाला जहाँ पर घड़ी पहनी जाती है ये वाला रीजन, ये होता है कार्पल, कार्पल से आगे चलेंगे metacarpal, and these are the phalanges. Clear? ये चीजें होंगी। अब इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है, अच्छा फेलेंगियल फॉर्मूला कभी कभी पूछ लिया जाता है तो वो भी आपको बताना चाहिए, two three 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 three, ठीक है, दो होती है थंब में and then three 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 three. चलो नेक्स्ट है पेल्विक गर्डल। पेल्विक गर्डल सिर्फ दो ही बोन से मिलकर बना है, जिनको कॉक्सियल बोन बोलते हैं, लेकिन इनके अंदर सब बोन्स होती है, ये तीन तीन बोन से मिलकर बनती है। कौन कौन सी? पहली होती है ischium, then ilium, then pubis. इसको लिख लीजिएगा, तीनों जब मिलती है एक कॉक्सियल बोन बनाती है, one coxal bone. Clear? And last हमारे पास है लोअर लिम्ब यानी पैर। पैर में भी ऐसे ही मैं आपको याद करवा देती हूँ, शुरुआत होती है फीमर से। फीमर सबसे लॉन्गेस्ट बोन है, तो ये आपको पता होना चाहिए, femur longest bone. Then tibia, fibula, patella, tarsal, metatarsal, phalanges. Phalanges का फॉर्मूला वहाँ भी सेम ही होगा, बस ये याद रखना कि पेटेला एक सेसेमोइड बोन है, <clears throat> अलग है सबसे। चीजें ना याद रख लो कि सवाल जो बनते हैं ना ऐसे वन वर्ड, ट्रू फॉल्स, ये जो चीजें अलग होती है वहाँ से सबसे ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं। तो पेटेला जो कि नी कैप है वो एक सेसेमोइड बोन है। क्लियर? और लास्ट पार्ट है इस पूरे क्वेश्चन का, वो है जॉइंट। जॉइंट बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइडेड है, फाइब्रस, कार्टिलेजिनस, साइनोवियल। फाइब्रस का कोई पार्ट नहीं है, कार्टिलेजिनस का कोई पार्ट नहीं है, लेकिन साइनोवियल के बहुत सारे टाइप्स हैं, वहाँ सवाल पूछा जा सकता है, तो वो करते हैं। सबसे पहले पहला हमारे पास फाइब्रस है जो कि मूवेबल नहीं होता है, टोटली इमूवेबल, इमूवेबल, बिल्कुल भी मूवमेंट शो नहीं करेगा। दूसरा होता है साइनोवियल, फ्रीली मूवेबल, आजाद पंछी है ये, फ्रीली मूवेबल। एंड लास्ट हमारे पास है कार्टिलेजिनस, जो कि कभी-कभी मौका मिल जाता है घूमने का, है ना, तो ये होते हैं स्लाइटली मूवेबल, स्लाइटली मूवेबल।
चलिए अब फाइब्रस और इसका कोई भी टाइप नहीं है, साइनोवियल के बहुत सारे टाइप हैं, उनको एक बार देख लेते हैं। पहला होता है ball and socket, widest range of motion show किया जाएगा बॉल एंड सॉकेट के थ्रू, याद रखिएगा सबसे ज्यादा यानी वाइडेस्ट रेंज ऑफ मोशन अपने आप लिख लेना, ये होता है, ठीक है। दूसरा हिंज जॉइंट पेटेला में प्रेजेंट होगा। तीसरी चीज pivot joint, pivot joint. Fourth होता है ग्लाइडिंग होता है, और फिफ्थ होगा हमारे पास सैडल जॉइंट, आराम से सैडल वाला जॉइंट जो होता है। एंड लास्ट हमारे पास है बहुत ही आ, मतलब ज्यादा मूवमेंट शो नहीं करेगा ये, दो ही प्लेन में मूवमेंट शो की जाती है इसके थ्रू, ग्लाइडिंग सॉरी कोंडाइलॉइड और एलिप्सोइड जॉइंट होता है, इसी का ही नाम है एलिप्सोइड या फिर कॉन्डाइलॉइड बोल लीजिए। तो ये है छह पार्ट्स ऑफ साइनोवियल जॉइंट। देखो याद रखो कि साइनोवियल जॉइंट बेसिकली आपको पता ही होगा, लेकिन और लिख दोगे, थोड़ी बहुत चीजें ऐड कर दोगे तो नंबर ज्यादा ही मिलेंगे। साइनोवियल जॉइंट वहां पाया जाता है जहां पर साइनोवियल फ्लूइड होता है, जहां पर सबसे ज्यादा मूवमेंट दिखाने की जरूरत होती है, है ना। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है साइनोवियल फ्लूइड कम होता है और जो जोड़ों का दर्द है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। चलिए अगला सवाल, name the chambers, wall and the valves of the human heart with well labelled diagram. अच्छा डायग्राम भी बनाना है। चलो चैम्बर्स के बारे में बात करें तो चार चैम्बर्स होते हैं, आप सभी लोग जानते हैं, right auricle, right ventricle, left auricle, left ventricle, ठीक है, चार हैं, आसानी से आप लोग डिस्कस कर दोगे इनको। उसके बाद हार्ट वॉल की अगर मैं बात करूं, चार वॉल होती है दीवार, पहले सबसे बाहर वाली पेरिकार्डियम, दूसरी होती है epicardium, then myocardium and then endocardium. ये क्या है? वॉल होती है, दीवारें हैं, ठीक है, बहुत ही प्रोटेक्शन में रहता है आपका दिल, दिल का मामला है। पेरिकार्डियम की दो सब लेयर्स होती हैं, आउटर वाली पेराइटल, अंदर वाली विसरल। डायग्राम दिखाऊंगी क्योंकि उसमें लिखा हुआ था, तो डायग्राम आपको बनाना है, डिटेल में बनाना है, क्लियर। चलिए पेराइटल आउटर वाली, विसरल इनर वाली। उसके बाद एपी मायो सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही आपका कॉन्ट्रैक्शन करवाती है हार्ट का, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ हार्ट, तो ये सबसे स्ट्रॉन्ग भी होती है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। एक बार डायग्राम देख लीजिए जूम करके, इस तरीके का डायग्राम अगर आप बनाकर आ जाएंगे तो अच्छा हो जाएगा। चलिए ये है चार लेयर्स, सबसे बाहर वाली दिस इज पेरिकार्डियम, बाहर वाली पेराइटल, अंदर वाली विसरल, ठीक है। बीच वाली ये देखो, ये देखो इतनी मोटी जो लेयर होती है ये है मायोकार्डियम। कहा था मैंने सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट होती है, सबसे थिकेस्ट होती है और सबसे ज्यादा काम यही करती है मायोकार्डियम। वो तो प्रोटेक्शन करेगी, ये अंदर वाली तरफ रहती है, ठीक है, ये होता है पूरा, क्लियर। चलिए तो इनके बीच में एक स्पेस भी है, ये आपको दिखाई दे रहा है, ये पूरा पेरिकार्डियम और इनके बीच में स्पेस है। क्यों स्पेस है? क्योंकि यहाँ पर पेरिकार्डियक फ्लूइड भरा हुआ होता है जो कि शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम करेगा। ये भी लिख दोगे। चलो नेक्स्ट है हार्ट वॉल्व, यानी कि कितने खिड़कियां कितने दरवाजे होते हैं इसके अंदर। तो बेसिकली दो तरीके की वॉल्व है, आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर, सेमिलुनार। आर्ट्रियो में भी दो होती हैं, कौन कौन सी? ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड। एंड इसके अंदर सेमिलुनार के अंदर भी दो होती हैं, कौन कौन सी? अरोटिक एंड पल्मोनरी। चलिए बाइकस्पिड लेफ्ट वाली तरफ होगी, लेफ्ट साइड, ये राइट साइड, ठीक है। उसके बाद सेमिलुनार ये, अ, वेंट्रिकल्स और पल्मोनरी आर्टरी और अरोटा के बीच में प्रेजेंट होती है। अगर अरोटा में है अरोटिक, पल्मोनरी आर्टरी में है तो पल्मोनरी, ठीक है। ये है इसका डायग्राम, बनाकर आ जाना, आराम से बना लीजिएगा। चलिए अगला सवाल, describe the physiology of urine formation. अब यूरिन किस तरीके से फॉर्म होता है ये चीज आपको वहां पर डिस्कस करनी है। तो यूरिन फॉर्मेशन तीन स्टेप में किया जाता है, आप स्टेप वाइज लिखिएगा, मैंने इस, इस ऐसे लिखा हुआ है लेकिन आप स्टेप वाइज जरूर करिएगा और हर एक चीज को डिटेल में सब कुछ बताना है, ठीक है। चलिए यूरिन फॉर्मेशन के तीन स्टेप है। सबसे पहला होगा अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, किसका? ब्लड का। कैसे होगा? तीन मेम्ब्रेन से होगा, कौन कौन सी अभी लिखवाऊंगी। दूसरी चीज होती है रीअब्जॉर्प्शन, जो कि इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि बॉडी से बाहर नहीं जानी चाहिए, उनका रीअब्जॉर्प्शन। नाम जरूर लिख कर आइएगा कि कहाँ होता है और किन किन चीजों का होता है। एंड लास्ट है सिक्रीशन, जिनको बॉडी से बाहर निकालना ही है वो होता है सिक्रीशन, ठीक है। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन तीन स्टेप में होता है, तीन स्टेप नहीं कह सकते, तीन लेयर्स के अंदर होता है। कौन कौन सी? देखो आप सभी लोग जानते हो कि रेनल कॉर्पसल में ये होगा, रेनल कॉर्पसल में बोमेन्स कैप्सूल, ग्लोमेरुलस, ये होती है, उनकी तीन लेयर्स होती हैं, जैसे कि कैपिलरी एंडोथीलियम ऑफ ग्लोमेरुलस, पता होना चाहिए। Then basement membrane between the glomerulus and the Bowman's capsule, and last हमारे पास है podocyte cells of Bowman's capsule, of Bowman's capsule, ठीक है। देन इसके बाद रीअब्जॉर्प्शन में तीनों ही चीजें मदद करती हैं, proximal convoluted tubule, then loop of Henle and then DCT. Maximum reabsorption यहाँ होता है, मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन। ये डिटेल में चीजें आपको लिखनी है, ठीक है। मैंने अभी इस तरीके से बताया है क्योंकि डिटेल में लिखने, आ, बताने लग जाऊंगी तो बहुत समय लग जाएगा, लेकिन सारी चीजें आपको हर एक चीज को ब्रीफ में डिस्कस करना है वहां पे, ठीक है। सिक्रीशन में जो चीजें बॉडी से बाहर निकालनी है वो, वो आएंगी, क्लियर। और यहाँ पर भी दो ही चीजें मदद करती है, पीसीटी एंड डीसीटी, ठीक है। इसके बाद कलेक्टिंग डक्ट होता है, उसका काम होता है सिर्फ चीजों को पकड़ना और आगे की तरफ भेजना, वो लिख देना, आपका काम हो जाएगा। नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर बना दोगे तो मजा ही आ जाएगा। चलो आगे चलते हैं। ये नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर आप वहां पर ड्रॉ कर कर आ सकते हैं अगर आपको याद है तो, सवाल में नहीं दिया हुआ है लेकिन करके आ जाना। चलो अगला सवाल, write in detail about anatomy and physiology of human brain with a well labelled diagram. Brain का काम, ब्रेन की, अ, पूरी एनाटॉमी जितना आपको आता है सब कुछ छाप दो वहां पर और डायग्राम बताना है, ठीक है, चलो हम लोग डिस्कस करते हैं ह्यूमन ब्रेन के पार्ट्स। तो ये तीन पार्ट में डिवाइडेड है, कौन कौन से? पहला होता है fore brain, then mid brain, then hind brain. Fore brain के भी तीन पार्ट होते हैं, मिड ब्रेन के भी तीन पार्ट होते हैं, हाइंड ब्रेन के भी तीन पार्ट होते हैं। फोर ब्रेन में क्या क्या चीजें आ जाएंगी? सबसे पहले सेरिब्रम आ जाएगा। सेरिब्रम को डिटेल में बताना है कितने पार्ट होते हैं। देखो सेरिब्रम में भी चार पार्ट होते हैं, ये होता है फ्रंटल, पेराइटल, टेम्पोरल, ऑक्सीपिटल, चारों ही चीजें सेरिब्रम में आती हैं, उनके रिस्पेक्टिव अलग अलग फंक्शन है, तो वो जरूर बताकर आइएगा। ठीक है, चलिए थैलेमस एंड नीचे होता है हाइपोथैलेमस। थैलेमस एंड हाइपोथैलेमस का फंक्शन भी बताकर आ जाना, इंपॉर्टेंट होता है। चलो मिड ब्रेन के भी तीन ही पार्ट होते हैं। पहला है कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना, याद है इसके अंदर हमने दो चीजें पढ़ी थी, सुपीरियर कॉलिकुलाई, इंफीरियर कॉलिकुलाई, सुपीरियर और इंफीरियर कॉलिकुलाई। तो ये चीज डिस्कस कर लीजिएगा वहां पर, इसका फंक्शन एक आपको विजन में हेल्प करता है, एक सुनने में हेल्प करता है। दूसरा है सेरिब्रल एक्वेडक्ट एंड लास्ट होता है सेरिब्रल पेडिंकल। ठीक है, हाइंड ब्रेन की अगर मैं बात करूं तो वहां पर भी तीन ही चीजें होती हैं, cerebellum, then pons and then medulla. ठीक है, तो इन तीनों के मतलब सभी के फंक्शन आपको डिटेल में सारी चीजें करनी है एंड then आपको इस तरीके का एक स्ट्रक्चर भी बनाना है। ये देखो पूरा एक स्ट्रक्चर है जिसके अंदर सारे पार्ट्स है, सेरिब्रम, थैलेमस, हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी आप बनाए ना बनाए कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि that is a part of endocrine system. ठीक है, चलिए तो ये है आपका cerebrum, cerebellum, then pons, then medulla and then इसी तरीके से मिड ब्रेन जो लिम्बिक सिस्टम होता है वहां पर होता है, यहाँ पर मिड ब्रेन। ठीक है, सारी चीजें हमने कराई हुई हैं, हर एक चीज। चलो इसके बाद लास्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, define pituitary gland and list the hormones secreted by different regions of the pituitary gland. Last question है जिसके अंदर आपको बताना है कि इसमें से, अ, पिट्यूटरी ग्लैंड को डिस्कस करिए, देन उसके बाद जितने भी पार्ट्स होते हैं, रीजन्स होते हैं, उनके रिस्पेक्टिव हार्मोन्स आपको बताने हैं। पिट्यूटरी ग्लैंड आप बता दीजिएगा, लोकेशन आप बता दीजिएगा कहाँ पर होता है, बेसिकली क्या काम है, ये चीज आप वहां पर डिस्कस कर लीजिएगा। मैं डायरेक्ट हार्मोन्स की तरफ चलती हूँ। ठीक है, दो रीजन्स इसके अंदर प्रेजेंट होंगे, कौन कौन से? सामने वाला एंटीरियर, जिसका एक और नाम है, एंटीरियर का एक और नाम है एडिनो हाइपोफाइसिस, एडिनो हाइपोफाइसिस, और दूसरा हमारे पास होता है पोस्टीरियर, ठीक है, जिसका एक और नाम है कौन सा? न्यूरोहाइपोफाइसिस, न्यूरोहाइपोफाइसिस। चलिए अब बस इनके हार्मोन्स बता देना, एक दो काम बता देना, खत्म हो जाएगा बस। चलिए यहाँ पर ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन यानी एल एच, एफ एस एच और इसी के ता-, साथ मिलानो अ, melanocyte stimulating hormone, prolactin, then आपका ग्रोथ हार्मोन हो गया। तो इस तरीके से सारे हार्मोन्स आपको लिखने हैं। टोटल सिक्स हार्मोन्स हमारे पास होते हैं।
ठीक है, ये एफएसएच और एलएच एक में ही आप लिख सकते हैं, अगर गोनेडोट्रोपिन भी आप लिखना चाहते हैं वो डायरेक्ट लिखिए, काम हो जाएगा आपका। ठीक है, कोई नंबर नहीं काटने वाला है। देन एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन, क्योंकि इन दोनों को गोनेडोट्रोपिन ही कहा जाता है, गोनेडोट्रोपिन्स। ये छह हार्मोन्स टोटल में आप सिक्रेट करते हैं अपने पिट्यूटरी ग्लैंड से, एंटीरियर रीजन से। और अगर पोस्टीरियर की बात करें, सिर्फ दो ही हार्मोन यहाँ से सिक्रेट होते हैं, कौन कौन से? पहला ऑक्सीटोसिन, दूसरा वैसोप्रेसिन। याद रखना, एक्सेप्शन है कि यहाँ पर ये सिर्फ एक, अ, टेम्परेरी रिजर्वायर की तरह काम करेगा, ये बनाता नहीं है, ये फैक्ट्री नहीं है, ये एक स्टोर रूम है। ठीक है, यहाँ पर सिर्फ चीजें स्टोर होती है, बनती नहीं है। क्लियर? तो ये है आपके best 10 MCQs of human anatomy and physiology. And मेरे हिसाब से हर एक चीज आपको क्लियर हो गई है। इन 10 क्वेश्चन को जितना ज्यादा हो सके डिटेल में समझ लीजिए, पढ़ लीजिए, प्रैक्टिस जरूर करिएगा डायग्राम्स की, ताकि जो लेबलिंग है उसमें कोई प्रॉब्लम ना आए आपको एग्जाम वाले दिन। ठीक है, अब एग्जाम आने वाले हैं आपके, तो उसी को ध्यान में रखते हुए ये पूरी की पूरी जो आपकी, अ, क्लास है ये हुई है। देन आई होप कि सब कुछ आपको क्लियर हो गया है और इसी तरीके से मिलेंगे अगली क्लास में। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, सेम PDF आपको नोट्स मिल जाएंगे वहां पर। तब तक के लिए stay tuned with Pharmacy India Live. Thank you.